पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। Muddon ki Mashal देख रहे हैं आप, और Muddon ki Mashal में आज हमने उठाया है पंजाब और हरियाणा के बीच उलझे हुए मुद्दों को। हम ये जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं अपने तमाम मेहमानों के साथ, अपने तमाम एक्सपर्ट्स के साथ कि जो विवादित मुद्दे हैं उनका हल आखिर क्या है, नहीं हुआ तो किस वजह से नहीं हुआ, क्या अब उम्मीद रखी जाए या फिर आने वाले दिनों में भी सिर्फ सियासत होगी और मुद्दों की गंभीरता को नजरअंदाज करके उन्हें वहीं छोड़ा जाएगा। बहुत जल्दी से एक बार फिर से हम अपने मेहमानों से आपका परिचय करा दें। हमारे साथ है प्रोफेसर वीरेंद्र चौहान, प्रदेश प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी। हमारे साथ है बहुत ही वरिष्ठ सम्मानित पत्रकार मनमोहन शर्मा जी। रामदिया साहब हमारे साथ हैं, आप उपाध्यक्ष हैं भारतीय किसान यूनियन के। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर गुरमीत सिंह जुड़ चुके हैं चंडीगढ़ से, और बहुत ही वरिष्ठ नेता पूर्व मंत्री जयप्रकाश जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जयप्रकाश जी को सरकारों की हिस्सेदारी का तजुर्बा भी रहा है और ऐसे मुद्दों पर उन्होंने खूब बातचीत की है, लिखा पढ़ा भी है, ये मुद्दे उठाए भी हैं। जयप्रकाश जी, हम आपके पास आना चाहेंगे। रामदिया साहब के पास जाने से पहले एक बात जो निकलकर सामने आ रही है हरियाणा के परिप्रेक्ष्य में, चाहे वो SYL का मुद्दा हो, चाहे राजधानी का मुद्दा हो, चाहे हिंदी भाषी लोगों से जुड़ा मसला हो, HSGMC के मसले पर सियासत खूब हो ही रही है। एक जो आरोप है जो बड़ा कॉमन दिखाई दे रहा है वो ये कि हरियाणा की जो Congress शासित सरकारें हैं, जिसमें हुड्डा साहब के ये दोनों कार्यकाल भी शामिल हैं, वो बहुत गंभीर नहीं रही हैं। मनमोहन शर्मा जी, प्रोफेसर वीरेंद्र चौहान, दोनों मेहमान ये मान रहे हैं कि 10 साल में जब केंद्र में आपकी सरकार थी, आपने संसद में, देश की पार्लियामेंट में कभी इस मुद्दे को नहीं उठाया। अगर राजनीतिक गंभीरता है ही नहीं सर, तब फिर हम इनका हल कैसे समझें कि होगा और ये अपने अंजाम तक पहुंचेंगे?
देखिए, मैं इन मेरे मित्रों से एक बात बताना चाहता हूं।
जी।
2004 में यूपीए लेड गवर्नमेंट बना और उससे पहले भारतवर्ष में एनडीए गवर्नमेंट थी और हरियाणा प्रदेश में एनडीए सरकार थी और पंजाब के अंदर सरदार प्रकाश सिंह बादल और भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी।
ठीक है। ठीक है सर।
मैं इन मित्रों से केवल एक प्रश्न पूछना चाहता हूं कि जब सुप्रीम कोर्ट ने हरियाणा के हक में फैसला दे दिया था SYL का, और पंजाब के अंदर प्रकाश सिंह बादल ने सरदार अमरिंदर सिंह के साथ मिलकर के हरियाणा के साथ बहुत बड़ा अन्याय किया है और उन्होंने हमारे सब रेजोल्यूशन टर्न डाउन कर दिए पंजाब विधानसभा में। आज भारतीय जनता पार्टी के किसी भी कार्यकर्ता को या नेता को हरियाणा में ये कहने का हक नहीं है कि हम हरियाणा की किसी भी स्टेट के ऊपर आपकी मदद करेंगे। क्या काम किया इंडिया गवर्नमेंट ने? जब हमारी सरकार बनी, हमने प्रेसिडेंट रेफरेंस के लिए इसकी लड़ाई लड़ी और 2005 में लोकसभा इस बात का उदाहरण है कि मैंने समय लोकसभा के अंदर ये मामला उठाया था और मैंने इसके साथ एक बात और जोड़ी थी कि SYL Haryana प्रदेश की लाइफलाइन है।
ठीक है, बस जी
यदि हरियाणा प्रदेश और राजस्थान के सूखे खेतों को पानी मिल जाता तो हरियाणा प्रदेश का अंतिम वर्ग जो है, सबसे कमजोर वर्ग जो है, वो आर्थिक तौर से बहुत मजबूत रहता। लेकिन भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य और NDA led by Bharatiya Janata Party आज तक हरियाणा के तरफ मदद करना तो दूर रहा, बल्कि मैं मेरे मित्रों से, चौहान साहब से कहना चाहूंगा कि इस पार्टी ने हमेशा हरियाणा का नुकसान किया। आज प्रकाश सिंह बादल पंजाब के मुख्यमंत्री हैं, बार बार वो कहते हैं कि हरियाणा का कोई चंडीगढ़ में हिस्सा नहीं, हरियाणा के SYL के पानी में हिस्सा नहीं। तो भारतीय जनता पार्टी ने एक दिन भी इस मामले को नहीं उठाया। मैं चलो, हमने तो प्रेसिडेंट रेफरेंस के लिए लड़ाई लड़ी, हम सुप्रीम
जयप्रकाश जी, जी जी जयप्रकाश जी,
मैं कुछ करेक्शन मैं एक तो जयप्रकाश जी को उत्तर देना चाहता हूं। एक थोड़ी सी
नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया, मैं भारतीय जनता पार्टी के मित्रों से पूछना चाहता हूं। धोखा किया, धोखा।
जयप्रकाश जी अच्छे और लड़ाके राजनेताओं में से हैं, हरियाणा के हमारे मित्र भी हैं, पर जयप्रकाश जी थोड़ा सा आप इतनी जल्दी ऐतिहासिक घटनाक्रम जो है राजनीति का वो भूल गए। ये जो जल संधियां निरस्त करने का कानून बनाया था वो गैर कानूनी कानून में कहूंगा, असंवैधानिक कानून, भारत के संघीय ढांचे पर हमला करने वाला कानून बनाने की लीड लेने वाली वो कोई प्रकाश सिंह बादल की सरकार नहीं थी, वो कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार थी। और जिस दिन ये काला कानून बनाया, उन्होंने निरस्त किए सारे जल समझौते, उस दिन दिल्ली के तख्त पर सरदार मनमोहन सिंह बैठे हुए थे। उस दिन हरियाणा में Congress की सरकार थी। क्या दिल्ली दरबार को पंजाब का वो कुकर्म नजर नहीं आया? क्या कैप्टन को बुला करके दिल्ली समन करके ये कहा जाना नहीं चाहिए था कि आपने अपराध किया है? क्या कैप्टन अमरिंदर की सरकार को उस समय सत्ता में बने रहने का अधिकार था? आप सारे का सारा जो बोझ है वो पड़ोसी के यहां धकेलना चाहते हैं, लेकिन ऐतिहासिक तथ्य जो घटना चक्र है, कम से कम फैक्ट्स मत तोड़िए, कम से कम सच्चाई को गोलमोल मत करिए।
अब जवाब जी डॉक्टर साहब, जवाब, अब जवाब ले लेते, अब जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
हरियाणा के लोग जानते हैं इस बात को
हमारी कोशिश है जयप्रकाश जी, डॉक्टर साहब, हम समाधान खोजें, हम कृपया करके एक बार फिर से आरोप प्रत्यारोप, ठीक है जयप्रकाश जी
और सच्चाई पर आए, फैक्ट्स पर आए।
मैं इन मित्रों से, चौहान साहब से, जो भारतीय जनता पार्टी के साथ एक प्रश्न करना चाहूंगा।
जी।
जब सरदार अमरिंदर सिंह पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे
मेरे प्रश्न का उत्तर तो दे दो मित्रवर।
हम्म
और पंजाब की भारतीय जनता पार्टी ने उस वक्त इस सारे जितने हमारे मुआहदे थे, समझौते थे, निरस्त किया और हमारी पार्टी ने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के लिए हम प्रेसिडेंट के पास गए और सुप्रीम कोर्ट में हमारी सरकार ने लड़ाई लड़ी और इसका समझौते का एक
हम्म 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 हम्म
ये कैप्टन
मैंने बहुत बढ़िया सुझाव पार्लियामेंट में दिया था और
हम्म
जयप्रकाश जी,
अकाली दल के उस वक्त अपोजिशन के हमारे डिप्टी स्पीकर थे जो आजकल पंजाब असेंबली के स्पीकर है, तो मैंने उस वक्त ये कहा था
जयप्रकाश जी, कैप्टन अमरिंदर सिंह Congress में हैं कि नहीं?
हम्म
कि हमने लक्सर व्यासी डैम जो ताजावाला के ऊपर है, यदि हमारी सरकार लक्सर व्यासी डैम को आगे बढ़ाए तो ये बहुत
हम्म
समझौते निरस्त करने वाला कानून क्या Congress की सरकार ने नहीं बनाया जयप्रकाश जी?
बड़ा हरियाणा के लिए पानी की लाइफ लाइन बन सकती है। और लक्सर व्यासी डैम किसने बनाया? हमने बनवाया। हमारा पैसा।
क्या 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 आप क्या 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 आपने क्या क्या केंद्र ने साहस दिखाया उस समय कैप्टन साहब को रोकने का?
आप देखिए, आप सुनिए, पहले मेरी बात सुनिए। आपने, आपकी पार्टी ने उनका सपोर्ट किया, हमने साथ दिखाया, हमने प्रेसिडेंट रेफरेंस के लिए भेजा।
हम लोग हरियाणा में हरियाणा के हितों के लिए निरंतर खड़े रहे हैं, लड़ते रहे हैं, आगे भी लड़ेंगे।
नहीं नहीं, आप लोग ये गुमराह करने की राजनीति छोड़ दीजिए श्रीमान जी।
और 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 सुनिए,
अब हरियाणा की जनता मोदी साहब से गुमराह नहीं होगी। आपको ज्ञान नहीं आता उस तथ्यों का।
नहीं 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 नहीं, आप तथ्यों को तोड़ मरोड़ के, तथ्यों को तोड़ मरोड़ के आप
नो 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 नो, मैं नो नो नो, हमारी सरकार ने
ठीक है डॉक्टर साहब,
हरियाणा के लोगों को गुमराह नहीं कर सकते जयप्रकाश
10,000 करोड़
ठीक है
जी।
1,000 करोड़ रुपया लक्सर व्यासी डैम के लिए भेजा है।
जयप्रकाश जी, ठीक है सर, जयप्रकाश जी कृपया करके सर आप रहे हमारे साथ फोन लाइन पर।
और मैं
हम फिर चाहते हैं, क्योंकि सवाल हर तरफ से हो रहे हैं, हम भी सवाल उठा रहे हैं कि ये मुद्दे सुलझ क्यों नहीं रहे, समाधान कहां है, हमारी कोशिश वहां पहुंचने की है। हम मनमोहन जी को चर्चा में लाएंगे, लेकिन उससे पहले हम जरा Ram Diya साहब के पास जाएं। Ram Diya साहब, आप तकरीबन आधे घंटे से ये पूरी चर्चा सुन रहे हैं। आप खुद अभी ये बता रहे थे कि एक नहर जो है वो आपके गांव के 3 किलोमीटर बगल से निकली है। बड़ी उम्मीद आपको थी कि एक बूंद पानी आएगा, लेकिन अभी तक पानी नहीं आया।
धन्यवाद जी।
विकल्पों पर सरकार या सरकारों ने बहुत पैसा खर्च किया, लेकिन समाधान अभी तक नहीं है। आप भारतीय किसान यूनियन से जुड़े हुए हैं, आप किसान नेता हैं, उपाध्यक्ष हैं। जरा किसानों के नजरिए से आप बताइए कि खास तौर से SYL, जिससे किसानों का बड़ा हित जुड़ा है, उसमें दिक्कत कहां आ रही है?
धन्यवाद राजीव जी। बहुत पहले एक बात सुनी थी कि हमारे नज़दीक से एक नहर आ रही है जिसका नाम है SYL, Sutlej Yamuna link.
हम्म
इससे क्या होगा, पता लगा कि अभी किसानों को पानी मिलेगा इससे खेतों में सिंचाई करने के लिए।
हम्म ठीक है। हम्म
तो वो नहर बननी शुरू हुई।
हम्म
तो हरियाणा ने, मेरा ख्याल उस टाइम चौधरी भजन लाल जी मुख्यमंत्री होते थे, और नहर को हरियाणा ने बना के तैयार कर दिया। पंजाब बॉर्डर से जब वो आगे टपने लगी तो पंजाब ने नहर को बनाने से रोक दिया गया। पूछने लगे क्यों? लगे कहन हम अपने हक का पानी हरियाणा को नहीं देंगे।
हरियाणा को नहीं देंगे,
ठीक है।
हरियाणा वाले कहने लगे हम पानी लेकर रहेंगे। उसके बाद चौधरी बंसीलाल जी सरकार बना लेते हैं और उन्होंने क्या कराया, किसानों को पता नहीं भड़काने के लिए, पता नहीं याद दिलाने के लिए एक मसला छेड़ा कि भाई हम पंचों और सरपंचों को वो पानी दिखाएंगे जहां से ये पानी सारे का सारा पाकिस्तान को जाता है।
दिखाएंगे।
वो हकीकत दिखानी जरूरी थी।
दिखाया और कहने लगे कि भाई आप सभी इकट्ठे होकर पंजाब को या किसी को भी किसी तरह भी पंजाब से ये नहर निकलवाएं और निकाल के ये पानी आपको मिलेगा।
ठीक है।
काफी आंदोलन किया किसानों ने, लेकिन किसानों की कोई सरकार चलने नहीं देती। उस टाइम पानी देखने के बाद सब लोग यूं कहने लगे कि भाई ये पानी बिल्कुल बेकार जा रहा है। और जी है राजीव जी, कितना टुकड़ा हो, ज्यादा से ज्यादा 100 या 150 गज का फासला है उसके पानी के रोको।
आप भी उन लोगों में शामिल थे जिन्होंने पानी देखा?
मैंने देखा खुद जी, मैं साथ था उनके, क्योंकि मैं मेंबर पंचायत था उस टाइम।
ठीक है।
तो जी पानी का देखते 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 अब मेरा ख्याल तो वो सपना बन के रह गया हमारा तो कि भाई हमने कोई सपना देखा था भाई नहर आएगी या कुछ होएगा। हमें तो आज तक ये नहीं पता लगा भाई कौन सी सरकार इसमें रोड़ा अटका रही है, कौन सी इसको बनाना चाहती है। पीछे बंसीलाल की आई, Congress की आई, या इनके यहाँ चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी की सरकार थी, उधर इसकी अकाली दल की सरकार थी, ये भी आपस में दोनों थे, इन्होंने भी पानी नहीं लिया। अब Congress की सरकार थी, पीछे Congress की वहां भी थी, किसी ने भी पानी देने की कोई कोशिश ही नहीं की।
Paper.